भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व कैबिनेट मंत्री ओमप्रकाश राजभर ने शनिवार को सोनभद्र जिले में जनसभा को संबोधित किया। वहां उपस्थित हजारों की संख्या में कार्यकर्ताओं व जनता ने राष्ट्रीय अध्यक्ष का जोरदार स्वागत किया। इस दौरान राजभर ने राहुल गांधी पर जमकर निशाना साधा तो वहीं परिषदीय विद्यालय में बन रहे मध्याह्न भोजन योजना को भीख बताते हुए कहा कि गरीबों के बच्चे झोले में थाली लेकर स्कूल जाते हैं।
देखिए, सच कहना अगर बगावत है तो समझो हम बागी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा एससी एसटी का मुकदमा पंजीकृत हो जांच के बाद। कौन सी आफत आ गई कि ये कहें कि नहीं, पहले गिरफ्तारी करो, जेल भेजो, उसके बाद जांच होगी। जाके पैर फटे बेवाई सो ही जाने पीर पर आई। जिसके ऊपर झगड़ा हो, एक आदमी दो आदमी, आप उसको लिखो, उसको जेल भेजो, हम उसके साथ हैं। लेकिन निर्दोष को क्यों फंसाते हो भाई? जो साइकिल चोर होता है वो दूसरे को साइकिल चोरा कहता है, <laughs> समझ रहे हैं ना? तो ये लोग 40 साल तो कांग्रेस ने लूटा ना, 40 साल एक रेखा खींच दिया गरीबों का, गरीबी रेखा। अब कह दिया गरीबों तुम अब ललका कार्ड, उजर का कार्ड, पियर का कार्ड, आवास, शौचालय के लिए लड़ो, लेकिन अपने बच्चे को सिपाही बनाने की बात मत करना, अपने बच्चे को अच्छी शिक्षा की बात मत करना।
मिड डे मील को भीख से जोड़ दिया है, ऐसा क्यों?
बिल्कुल जोड़, ये तो इसको तो बंद हो जाना चाहिए। आप बताओ, गरीब का बच्चा थरिया लेकर के झोरा में लेके जाता है बेचारा भिखारी बन के। अगर वही डीएम का बेटा, एसपी का, डीआईजी का, आईजी का, डीजीपी का, मंत्री का बेटा लेके जाता थलिया ना, तब वो जो डंडा लेके अपने बाप मतारी के खड़ा जा, खबरदार नहीं जाएंगे।